fighter के बारे में बात करेंगे, फाइटर मूवी के बारे में। आ, देखो दोस्तों, आज इस मूवी को लेके पूरा डिटेल कि भाई कितना कलेक्शन हो सकता है आज का फाइटर का, इसके बारे में बात करेंगे। अब सैटरडे है, संडे है और इसके बाद ज़्यादा कुछ आप मंडे से ना के बराबर एक्सपेक्ट करना, क्योंकि कल एक सबसे बड़ी सैड चीज़ ये हुई है कि कल 80 लैक्स का बिजनेस हुआ है। हमने प्रेडिक्शन वही किया था, एटी, एटी फाइव लैक्स तक का मैंने किया था कि भाई 70 पे नहीं गया था मैं। सो एक्यूरेट तो आया है कि 80 लैक्स, यानी कि भारत में इस मूवी ने 202.51, मैंने 202.5 बोला था, याद करो, या फिर 6 बोला था, उसी के इर्द गिर्द अपना प्रेडिक्शन एक्यूरेट आया है। 202.51 करोड़ का बिजनेस इसने नेट कलेक्शन में किया था। अगर मैं आज की बात करूँ तो आज ये मूवी, क्योंकि आज थोड़ा कुछ जगह पे हॉलीडे रहता है, सैटरडे बैंक हॉलीडे तो है आज, तो 1.5 करोड़ आज मैं पकड़ के जा रहा हूँ। अब उतना जाएगी या नहीं मुझे थोड़ा डाउट है, पर आज शायद हो जाए। सो 204 करोड़ का नेट कलेक्शन हो सकता है, और अगर नहीं जाती है 1.5 तो 1.25 करोड़ पकड़ रहा हूँ मैं। सो यानी कि 203.75 से लेकर 204 करोड़ का नेट कलेक्शन इस मूवी का हो जाएगा। वर्ल्ड वाइड का आपको भी पता है रियलिटी, वो 350 या 355 करोड़ के आसपास ही है। अब मेकर्स भी पोस्टर नहीं दे रहे हैं और ट्रेड्स वालों ने तो 320 करोड़ के आगे देना ही बंद कर दिया है। मतलब ओवरसीज से कुछ आ नहीं रहा है रियलिटी, क्योंकि बहुत दिन हो गए अब मूवी को रिलीज़ हुए, और इसी वजह से शायद बॉक्स ऑफिस इंडिया का जो भी वर्डिक्ट आएगा वो एक्सेप्ट करना पड़ेगा। अब वो 5-6 दिन में आ जाएगा, 5-6 क्या आप चार तीस दिन होने दो मूवी को पूरे हो जाए, हाँ 5 दिन में आ जाएगा। तो हम सिर्फ होप कर सकते हैं कि भाई एटलीस्ट एवरेज का टैग दे दो। देखो एक यहाँ पे कल रियल बॉलीवुड हंगामा या पिंक विला किसी ने तो डाला था, देखो एक article, fighter looking for its average verdict, वो स्ट्रगल कर रही है fighter for its average verdict. हाँ, फाइट आर्टिकल कुछ ऐसा था, fighter fights for its average verdict, मतलब समझ में आया, एवरेज वर्डिक्ट मिलने के लिए फाइट कर रही है फाइटर। अब समझ में आ रहा है आपको कि बड़े बड़े साइट्स, बड़े बड़े ये क्यों सेमी हिट और एवरेज का ये पकड़े बैठे हैं, क्योंकि आइदर वरना वो नहीं मिलता है टैग तो सिर्फ फ्लॉप का टैग बचा है, और नहीं चाहते बहुत से ट्रेड्स भी कि इसको फ्लॉप का टैग मिले, इसीलिए वो भी ट्राई कर रहे हैं सपोर्ट करने का फिल्म को। तो देखते हैं क्या होता है। And I think box office India दे देगा, क्योंकि बहुत से लोगों की मतलब जिस तरीके से होप है तो वही हो सकता है, देखते हैं। क्योंकि यार करण जौहर की फिल्म होती तो ये लोग हिट भी दे रहे थे, उसका सेटिंग है ना, बाकी लोगों का वैसा नहीं भाई, बाकी लोग इतने गफले नहीं करते, और ऋतिक का वैसा कभी है ही नहीं लाइफ में एंगल। तो hope for the best and finger crossed मिल जाएगा भाई एवरेज टैग। रिलैक्स, शेयर कीजिए लेकिन वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा।